चमबाजिला में चुरहा विधान सबहक्षेतर के तहत तीस आस्पताल में मरीजों को अल्ट्रोसाउंड के सुविधा ना मिलने से भाई परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है लोगों ने कहा कि अल्ट्रोसाउंड के सुविधा लेने के लिए मरीजों को करीब 90 किलो मीटर का सफर तैकर चमबा आना पड़ रहा है प्लेगनेट औरते होती हैं उन्हें 100 किलो मीटर चमबा जाना पड़ता है अल्ट्रोसाउंड करूआने के लिए कोई अगर अमर्जनसी हालात में अल्ट्रोसाउंड करूआना होता है तो बड़ी मुश्किल होती है कोई बहुत सारी ग्रीब है यहां पर चुरह में अभी और अल्ट्रोसाउंड के लिए चमबा जाना पड़ता है हजारों रुपे खर्च होता है लेकर जो यहां बीवास् सो रुपे के अल्ट्रोसाउंड के लिए 2,500 की गाड़ी लेके जाना पड़ता है और यह अल्ट्रोसाउंड जो है आम जनता को 3 या 4,000 में पड़ रहा है तो मेरी सरकार सी अनुरोध है कि इस अल्ट्रोसाउंड को विवस्था को जल से जल दुरूस्त किया जाए इस पीच अस्पताल के BMO डॉक्टर रिशी पूरी ने कहा कि इस सम्मंद में विभाग को पत्र लिखा गया है अर्टर साउंड की मशीन हमारे पास नई मशीन है और वो 3-4 साल से है बट दू जो रेडियो लोजिस्ट होता है इसके लिए स्पेशलिस्ट दॉक्टर होता है हमने काफी बार लिखा भी है और जैसे ही कोई रेडियो लोजिस्ट की अपांटमेंट यहां होगी तो अर्टर साउंड मशीन चल पड़ेगी प्रेंग्नेंसी के जो टेस्ट यह लोग करते हैं रेड क्रॉस में वो फ्री होते हैं बस एक अल्टर साउंड और थाइरोइड का होता है उसके लिए उनको चमबा जाना पड़ता है कि अभी डॉक्टर जो रेडियो लॉजिस्ट है वो वैसे ही कम है ही माचल में तो हर बार ही लिखते हैं अपने उचादिकारियों को जैसे ही आएगा कोई डॉक्टर तो अल्टर साउंड मशीन चला दी जाएगी